कभी भगवान को जोर जोर से पुकारता है अलाप लगाता है कभी उचे स्वर में कीर्टन करता है नाचता है गाता है कभी फूल चुन के लाता है भगवान की चर्णो मरपन करता है कभी सुंदर भगवान को भोजन बनाता है भोग लगाता है उसके भाव निकर नहीं लगते हैं कभी उदासीन सा बनकर बैरागी सा बनकर और सडकों पर चला जाता है बयार में चला जाता है जंगल में चला जाता है नदी की किनारे बैट जाता है गुम सुमो करके प्रभू की याद में भाव विवोर रहता है ये दूसरी दर्जे का उचा पहुचा हुआ भक्त है, साधन भक्त से उपर है, तीसरे दर्जे पर प्रेमा भक्ती है, कईए कि प्रथम दर्जा प्रेमा भक्ती का है, दूसरा दर्जा भाव भक्ती का है, और तीसरा साधन भक्ती का है, प्रेमा भक्ति सर्व स्रेश्ट है प्रेमा भक्ति जिसके इरदे में प्रगट हो जाती है इसी को परा भक्ति कहा है इसी को शिद्ध भक्ति कहा है निर्मला भक्ति इसमें मल नहीं विकार नहीं इस फस्ट दर्जे की भक्ती में भक्त रोता है तो संसार के लिए नहीं रोता या इसलिए नहीं रोता कि मेरा मंदिर नहीं बना या मेरा घर नहीं बना या मेरे बच्चा डॉक्टर नहीं बना या कोई दुख से पीडित होकर नहीं प्रेमा भक्ती में भक्त का जो महा भाव खिलता है वो परम शुद्ध होता है प्रभू से के दर्शन चाहता है प्रभू से मिलना चाहता है प्रभू से बात करना चाहता है प्रभू को आलिंदन करना चाहता है प्रवु का भीयोग सहन नहीं होता है उसे जलता है जलन पैदा होती हिर्दे में बिरहे अगनी में जलता है प्रेमा भक्ती का सबसे सुरिष्ट उधारन शास्तरों में गोपियों का दिया गया है श्रीमत भागुद गीता में सुखदेव गोश्वामी जी व्याक्षान करते हुए उपदेश कर रहे हैं कि प्रेमा भक्ती गोपियों की इर्दे में सर्वस्रिष्ट होती है गोपियां भगवान को नहीं भुला पाती है उनके चिंतन में सदेव चित चोर बसे रहते हैं उनके मनन में माकन चोर बसे रहते हैं उनके निद्रा में नट्वर नागर होते हैं उनके कर्मों में कृष्ण कनिया होते हैं अश्ट प्रहर प्रभू को नहीं बुला पाते प्रेमा भक्ती में ओत प्रोत होते हैं ये निर्मला होती है ये बक्ती इसमें मल नहीं होता पहली और दूसरे दर्जे की भक्ती में कुछ मल आउशेश रह जाता है दूसरे दर्जे की भक्ती में भी भक्त भाव भक्ति में, विचार उठाता है भगवान से, प्रार्थन करता है, बहुत सुंदर तेरा मंदिर बनाना चाहता हूँ, विशेश खंबों के साथ, 108 मार्वल के विशेश खंबे हो तेरे मंदिर में, सुंदर गुंबज वनी हो मार्वल की, प्रकाशित हो और दिव्य मूर्तियां आपकी मंदिर में बिराजमान हो यह भगवान मेरे उपर करपा कीजिए गोविंद मेरे उपर करपा कीजिए मैं आपका मंदिर बनाना चाहता हूँ इसमें भी असरुपात होते हैं ये भाव वक्त भी साधर नहीं ये भी स्रेष्ट वक्त है लिए प्रेमा भक्ती बहुत बिशेस है जिनको प्रेमा भक्ती की प्राप्ती हो जाती है इस संसार में वो नहीं रहते हैं ये देहे त्याकर वो अपनी प्रभु को मिल जाते हैं प्रभु की और चले जाते हैं गौपिया अपनी घर में रहती थी अपनी पतियों के लिए सेवा करती थी बच्चों को पालती थी भोजन बनाती थी गव का दूद निकालती थी घर को साफ करती थी पानी भरबर के लाती थी खेतों पर जाके काम करती थी लेकिन उनके चित से चित सोर भगवान स्री कृशन नहीं उतरते थी सदे पागल से बनी रहती थी उनके देखने के लिए लालाईत रहती थी उनका कानों में यदि कृशन का नाम भी आ जाए तो भोस भूल जाती थी ऐसे और भी भक्तищ ऊह हैं। बहुत उधारने जिनके कानों में भगवान का नाम भी आजाए तो महाबहों को प्राप्त हो जाते हैं। कोई उनके उंकने को उच्छे स्वर में पुकार दे , वह महाबहों को प्राप्त हो जाते हिसे। रामकृषन परमंस का नाम सुना है सबने वो बड़े प्रकाश्मान भक्त थे काली माता के भक्त थे लेनुगा नाम तो राम और कृषन नाम से संबोधित था जब कोई उनको कोई आवाज देता था राम कृषन उनका कोई मिलने वाला सादू मात्मा तो उनको महावावा आजाता था अच्छे तन होने लगते थे कि भगवान राम का और कृषन का नाम मेरे कानों में आता है मैं कितना भाग साली हूँ राम कृषन ने भी ब्रिंदावन में भक्ती की थी भगवान की गोपी भाव में ही भक्ती की थी उनके विशेच प्रमाने इस बात के और वो गोपी स्वरूपाई हो गए थे प्रमान मिलते हैं इस बात के की छे मैने के अंदर भी उनका भाव भवान स्री कृषन के प्रती उच्छतम सिगर पर पहुंश गया था उनके इस्थन उबरने लगे थे गोपियों की तरह किसी इस्त्री के जैसे इस्थन उबरते हैं गोपी भाव में भक्ती करते थे एक ऐसे संप्रदा है ब्रिंदावन में जिसमें गोपी भाव में भक्ती होती है तो भक्त कहीं से भी भगवान की भक्ती करना शुरू करे वो उच्चतम सिखर पर पहुंचता है जिस भाव से भी करता है सका भाव है मित्रवत भगवान को ब्यवार करते हैं लोग दास भाव है बातसल भाव है माता पिताओं की तरह भगवान को पूचते हैं पालते हैं खिलाते हैं प्रेम करते हैं नाम लेते हैं उनका जिससे माता पिता अपने बीटेगा ठीक वैसे है जिसे ये शुदारानी कनिया कान पकड़ के कहती थी बोल कनिया सब लोग कह रहे हैं तो निमाटी देखा, मुँ खोल के दिखा, भगवान ने दिखाया, येश्वदा माने तो ब्रह्मांड देखा अंदर मुँ में, तमाम ब्रह्मांड, चांद सूरज, नंदवावा का घर, और उसमें नंदवावा बैठे हुए है, माहा भाव में आ गई है, मूर्चा हो गई, बुला दिया, कृष्ण ने सब कुछ, क्या देखा, क्या नहीं देखा, भगवान ब्रज में मिट्टी खा रहे हैं, ये जानकर कि इस ब्रज भूमी में मेरे एक से एक बढ़कर शुद्ध भक्त, जन्म लेते हैं, ले रहे हैं, आज भी हैं, कल भी थे, कल भी होंगे, आज भी हैं, आज भी भगवान के, शुद्ध तम भक्त, ब्रिंदा बन, गोकुल, बरसाना, नंद ग्राम, बहुला बन, कदम बन, इन में मिलते हैं, और इतने सीधे, सरल, सुभाओं में मिलते हैं, कि आप उनको पैचान, ने में गल्ती कर देंगे, नहीं पैचान पाएंगे, शुद्ध भक्त आडंबरी नहीं होता, दिखावा नहीं करता, नहीं याचक होता, नहीं किसी से कुछ मानता है, पैसा या सुन्दर वस्त्र, जैसा प्रभू सप्लाई कर दें, आनंद लेता है, बलकि एकसस सप्लाई कर दें, तो रिजेक्ट भी करता है, कि नहीं भाई, के पास है, दो कपड़े हैं, दो जोड़ी कपड़े हैं, पाओं में चपल हैं, सब आनंद है, आप आनंद में रहो, भगवान आपको भी प्रसंद रखें, भगवान अपनी भक्ती तुमें भी दें, I am very satisfied, प्रेमा भक्ती गोपियों की होती है, तो ये दुराचारी व्यक्ती भी, चांडाल भी, या कोई less intelligence woman भी, या संसार में, व्यापार में फसा हुआ आदमी भी, यहां तक कि वैश्या भी, ये दि भगवान की शर्ण लेकर, उनका भजन करे, भक्ती करे, सादन भक्ती में प्रिवेश करे, बेशक अपना धंदा ने त्यागे, तब भी भगवान कहते हैं कि ऐसे व्यक्ति भी, शीग्री, परमशान्ती को उपलब्द हो जाते हैं, परमशान्ती तो भगवान की धाम में मिलती है, और कहीं नहीं मिलती है, भगवान कहते हैं, शश्वच्छान्ती निगच्छती, वो सनातन, इटर्नल पीस को प्राप्त हो जाते हैं, आध्यात्मिक शान्ती उनके इरदय में ब्याप्त हो जाती है, यह जमीन पर भी और शरी छोड़ने की बाद भी उनको भगवान का धाम मिलता है, क्षिप्रम भावती, क्षिप्रम अनिशीग्र, क्षिप्रम भावती धर्मात्मा, शीग्री वो चांडाल या वैश्य, या दुराचारी, महात्मा हो जाता है, महान आत्मा, महान आत्मा कहते हैं, जिसको आत्मा का ज्ञान हो गया है, सेल्फ रिलाइशन हो गया है, आत्म साक्षात कार हो गया है, उसको महात्मा कहते हैं, हर किसी को नहीं, सम्मान वेशक सभी को देना चाहिए, सम्मान देना तो दैवी गुन है सभी को सम्मान देना चाहिए पसु पक्षियों को भी सम्मान देना चाहिए फिर कोई भगवान की साधना कर रहा है उसको महत्मा कह दो तो इसमें हर्ज नहीं है आपका बड़पन है यहां तक कि किसे ने साधू के कपड़े भी पहन लिए है और अंदर से साधू नहीं है तब भी महत्मा कह दो तो आपका बड़पन है आपकी तरक्की है आध्यात्मिक्ता की और और कोई महत्मा भी हो रियल महत्मा और उसको तुम तिरस्कार करो इगनूर करो या अपना जैसा ही मानो या कोई लाल ची ग्रीडी पैसे का मानो तो यह हमारा बड़पन नहीं है यह हमारा छोटा पन है सोचनी की बुद्धी कम है हमारे अंदर एहंकार प्रबल है हमारे अंदर इसलिए एक महत्मा को भी हम महत्मा कहने में संकुचीत होते हैं सुकरते हैं नहीं कह पाते हैं क्योंकि जब देखते हैं महत्मा यह लंगोटी में घूम रहा है आगे पीछे कुछ है नहीं भोजन की तलास में डोल रहा है यह फक्कड को हम क्या महत्मा कहें यह एक गरीब घर में रह रहा है अपने बच्चों को पता नहीं कैसे कैसे तो इसमें हम संकुचित होते हैं, सुकरते हैं, छोटे बनते हैं, फैलते नहीं. फैलेगा तो वो ही जो सब को सम्मान करेगा, सब को आदर सथकार करेगा, सब को प्यार करेगा, वो फैलेगा, सुक्ड़ेगा नहीं? सुक्ड़ेगा तो वो जो प्यार की कला नहीं सीखेगा, सम्मान देना नहीं सीखेगा, किसी को आदर स्वागत नहीं करेगा, किसी से बात नहीं करेगा, बगल में से मूँ फुला के निकल जाएगा, वो सुक्ड़ेगा भगवान के बक्त कमल के फूल की तरह खिलते हैं इर्दे में भी और चेहरे पर भी नेप्तरों में भगवान के बक्तों के जो वैरी हैं वो मूफ लाए हुए रहते हैं एहिंकार में रहते हैं नजरों में क्रूर क्रूरता समाई हुई रहती है हिर्दे में धूरता समाई रहती है वो सुकर चुके हैं उनका पतन संभव है उनको दुख तकलीफ हैं गेरने वाली हैं गेरे हुए हैं वो सुखी नहीं है वो अपने मन में ही बुद्धिमान बनते हैं वो उनकी मर्जी है भवान स्री कृष्ण के भक्त थे सुदामा बड़े गरीद थे ब्रामन थे उच्छ कोटी के ब्रामन थे लेकिन दरिद्र थे घर में कुछ नहीं है उसको दरिद्र बोल देते हैं खाने को भी अन्य नहीं था पहने कोई वस्तर नहीं थे टूटी सी एक छपरा था उसमें रहते थे पतनी थी उनकी एक सुसीला बच्चों का प्रमान तो मुझे नहीं मिला कहीं लिन पतनी थी अभी इतने ये शुद्ध महात्मा थे भगवान के भगत थी कि भगवान इनको आलिंगन करके असुरुपात करने लगे अभी ऐसे छुपे हुए महात्मा आदरनी ये नहीं है तो कौन है फिर जिनको आत्म ज्यान है वो तो ब्रक्षों को भी सम्मान करते हैं ब्रक्षों की जड़ों को अपने हाथ से चुकर सर के लगाते हैं ये समझके कि मेरे परमात्मा इस ब्रक्ष के अंदर भी है सुदामा जी तो बड़े गरिब थे और कुछ समय उन्होंने ऐसा निकाला कि एक ब्रत ले लिया उस ब्रत का नाम है ययाचिक ब्रत ययाचिक ब्रत का मतलब यह है कि याचना नहीं करना किसी भी वस्तु की किसी से भी लेने की याचना नहीं करना मांगना नहीं तो बड़ी और भी गरीब हालत होगी आकर एक दिन काफी भूका था परिवार उनका दो दिन से घर में किरपा, S&G, Restaurant & Suites करवर का स्वाध होवे गर्मा गर्म मक्की दी रोटी ते सरोदा साग होवे मन करे चोले पटूरे खानू लोने किदरे जानो गर्मा गर्म जिल्ट